गोरखपुर सदर से बीजेपी प्रत्याशी रवि किशन शुक्ल ने रणदीप सुरजेवाला के बयान को कांग्रेस की मानसिकता बताया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस नेता हमेशा से महिलाओं के लिए अपमानजनक बातें करते रहे हैं।
गोरखपुर से भाजपा प्रत्याशी और भाजपा के स्टार प्रचारक रवि किशन जी हमारे साथ हैं। सर, कांग्रेस के एक वरिष्ठ लीडर हैं सुरजेवाला साहब, उन्होंने hema malini जी पे एक टिप्पणी कर दी, क्या कहेंगे आप उस पर?
ये दर्शाती है कि कांग्रेस की मानसिकता नारी शक्ति के प्रति कैसे, उनके सबसे बड़े लीडर राहुल जी ने भी कहा था शक्ति के बारे में कि वो शक्ति को परास्त करना चाहते हैं। यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी, हम लोग सब शक्ति के आराधक हैं, हम लोग नारी शक्ति को, देवी शक्तियों को मानते हैं, हमारी ईष्ट हैं। कलाकार भी माँ भगवती का रूप होता है। हेमा जी कितनी शालीन कलाकार हैं, कितनी शानदार कलाकार हैं, कितनी शालीनता से उन्होंने अपना जीवन अपनी मेहनत से आज वो यहाँ तक आई हैं। अब वो मीरा जी वाला परफॉर्म करती हैं और बहुत सनातनी विचारधाराओं को पूरे विश्व में वो उसका प्रचार प्रसार करती हैं शालीनता के साथ। उनके बारे में ऐसे अपशब्द बोलना ये दर्शाता है कि आ, ये लोग कैसे हैं। सुरजेवाला जी को हमको लगा था बड़े पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, समझदार हैं, ये लोग अपने आप को पढ़ा, हम लोग तो देहाती लोग हैं, हम लोग इनसे कई करोड़ गुना शायद अच्छे हैं, हम लोग नारी शक्ति का सम्मान तो जानते हैं। खैर, इन्होंने दूसरा जो सवाल किया है कि क्या करते हैं ये कलाकार, ये लोग आके क्या करेंगे राजनीति में, ये लोगों ने क्या किया है। ठीक है, चाटुकारिता से ही ये लोग टिकट पाते हैं या स्टारडम से पाते हैं, जो उनके कहने का मतलब तात्पर्य यही था। तो मैं उन सुरजेवाला जी से कहना चाहता हूं कि आपको तो मैं बहुत समझदार व्यक्ति समझता था, बुद्धिजीवी टाइप लगते हैं चेहरे से आप। कभी-कभी सफ़ेद बाल होता है तो आदमी लगता है कि बुद्धिजीवी है, कभी-कभी फंसा देता है अपने सफ़ेद बालों में या अपने कुछ शब्दों के खेलों में। दो चार किताबी शब्द रात को रट्टा मार के सवेरे बोलना चैनल के सामने, हम वो भी खेल जानते हैं आप लोग का। अपने राहुल गांधी जी से पूछिएगा, वो तो सदन में हैं, 5 साल वो भी साथ ही रहे, हमारे माननीय सदस्य रहे, उनसे पूछिएगा ज़रूर, और ये आप भी जानिएगा कि कलाकार क्या करता है। मैं तो पहली बार का, मैं तो एक कीड़ा मकोड़ा टाइप गांव देहात का निकला हुआ लड़का, सरकारी स्कूल मिट्टी के घर से निकला हुआ लड़का मैं, उनसे पूछिएगा, ये तो बहुत बड़ा ही आप लोग नेता गण हैं सब, गांधी परिवार है, बहुत बड़ा परिवार है, सम्माननीय परिवार। कितने प्रश्न पूछे थे पार्लियामेंट में पाँच साल में? 2019 से 24 के बीच में राहुल जी ने कितने प्रश्न पूछे थे, उनका अटेंडेंस क्या था, उनके प्राइवेट बिल क्या थे, उन्होंने डिबेट में कितना हिस्सा लिया, ठीक। और आप रवि किशन जो कलाकार है, जो गोरखपुर का सांसद है, मेरे सवाल कितने थे? चार सौ छियासी, ऑलमोस्ट 500, दस प्राइवेट बिल, करेक्ट। डिबेट में कितना हिस्सा लिया चेक करना, तब बताना गांधी परिवार का नेता या एक कलाकार जो अपनी कर्मठता से, जो लकड़ी के चम्मच से पैदा हुआ, हीरे के चम्मच से नहीं, एक गरीब ब्राह्मण का लड़का अपनी लड़ाई से एक लाख लोगों को भोजपुरिया सिनेमा में रोजगार देने वाला यही लड़का आपके सामने बैठा है, जिसको विश्व जानता है महादेव की कृपा से, इसका नाम रवि किशन है। तो गांधी परिवार के प्रश्न तो पता चलेगा कि कलाकार जरूरी नहीं, सेवा जानते हैं। हम मोदी जी से सीखें, पूज्य योगी महाराज जी से सीखें। हमारे नेता कर्मठ हैं, हमको सिखाए हैं, हम लोग को लड़ना सिखाएं, बोलना सिखाएं। हमारे नेता जैसे वैसे उनकी सेना। तो कंपेयर कर लीजिएगा सुरजेवाला जी, और तब बताइएगा कि कलाकार और गांधी परिवार में क्या अंतर है।